हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ नीतू और आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। फ्रेंड्स, ये doormat कितनी प्यारी सी है ना, इसे हमने बनाया है पुरानी पैंट की हेल्प से। तो चलिए बनाते हैं। फ्रेंड्स, doormat बनाने के लिए मैंने ये दो पैंट ली है। ये एक तो डीप ब्लू कलर की है और एक लाइट कलर की है। आप कोई सा भी पैंट ले सकते हैं अपनी पसंद से। और ना सबसे पहले हम इसके नीचे की तरफ जो ये मुड़ा हुआ हिस्सा है ना, हम उसे कट करके निकाल देंगे। और फिर मैंने यहाँ इसकी नीचे से लेंथ ट्वेंटी इंच यानी बीस इंच पे इसे निशान लगाया है। आप लंबाई अपनी मर्जी के हिसाब से रख सकते हैं। और फिर इसके जो ये फोल्डेड हिस्सा है ना चौड़ाई का, हम इसे पहले कट कर लेंगे ताकि हमें एक सीधा कपड़ा मिल जाए। और फिर ऊपर जो हमने निशान लगाया था हम वहाँ से कट कर देंगे। ये देखिए कुछ ऐसे। अब फ्रेंड्स, हम इसकी लंबाई नाप लेंगे। ये लगभग नौ इंच चौड़ाई है। तो ना फुल पैंट का कपड़ा नीचे से थोड़ा पतला है और ये ऊपर की तरफ थोड़ी इसकी चौड़ाई ज़्यादा है। तो हम चौड़ाई इक्वल करने के लिए कुछ ऐसे निशान लगा लेंगे ताकि ये जो हमारे कपड़े की चौड़ाई बिल्कुल मतलब सही रहे। और ना हमारी ये जो कपड़े की चौड़ाई है ना, ये नौ इंच यानी नाइन इंच आई है। तो हम यहाँ लगभग तीन तीन इंच पे निशान लगाएंगे ताकि हमें यहाँ तीन पट्टियाँ इससे मिल जाएं। ऊपर की तरफ भी हम ऐसे ही तीन तीन इंच पे निशान लगा लेंगे और फिर इन निशानों को मतलब सीध में मिला लेंगे ताकि हम इनसे सीधी पट्टियाँ निकाल सकें। फ्रेंड्स देखिए, और जो हमने निशान लगाया है हम उस पर कट कर देंगे, जिससे कि हमें सीधी पट्टियाँ मिलेंगी तो इसकी सिलाई और फिर फिनिशिंग भी काफ़ी अच्छी आएगी। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर कीजिएगा। ऐसे ही मैंने ये इतनी सारी पट्टियाँ निकाल ली हैं और ये हमारे आधे ही पैंट से निकला है। ये देखिए, ऊपर की तरफ से भी मैंने पट्टियाँ निकाल ली हैं और हम पूरी पैंट से पट्टियाँ निकाल लेंगे। ये देखिए, ऊपर की तरफ छोटे टुकड़े में पट्टियाँ निकली हैं तो मैं उन्हें जोड़ के सेम इक्वल साइज़ का बना लूँगी। और ना अब इन पट्टियों को हमें चौड़ाई में सिंपल एक सीध में सिलाई कर लेनी है। ये देखिए, मैंने इतनी सारी पट्टियाँ यहाँ तैयार कर ली है। अब ये जो सिलाई वाला हिस्सा है ना, हम इसे नीचे की तरफ करेंगे। ये देखिए, जो सिला हुआ था वो हम नीचे की तरफ करके कुछ ऐसे थोड़ा सा अरेंज कर लेंगे और फिर इस पे हमें सिलाई करनी है। फ्रेंड्स, ये सिलाई ना आप सुई धागे से भी कर सकते हैं। ये देखिए, मैं यहाँ सिलाई मशीन से कर रही हूँ, तो आप मशीन से या हाथ से जैसे भी चाहे कर सकते हैं। और जो इसका सिलाई वाला हिस्सा है ना, हम उसे ऐसे देखिए फिंगर की हेल्प से नीचे की तरफ कर देंगे और सिंपली पट्टियों को अलग-अलग रखेंगे, लेकिन टच करके रखेंगे और सिंपली सिलते जाएंगे। पट्टियाँ हमें एक दूसरे के ऊपर चढ़ानी नहीं है, बस इसे इक्वल में रख के सिंपली एक धागे मतलब देखिए ये कुछ ऐसे सिलाई कर लेनी है। और मैंने यहाँ सारी पट्टियाँ जोड़ ली है। अब मैं इसकी लेंथ ले लूँगी। ये लगभग 25 इंच चौड़ाई तो हमने 20 इंच ही रखी है। तो आपकी पैंट की ये सिलने के बाद जितनी भी लंबाई निकले, अब हमें दूसरे पैंट से उतनी ही लंबी पट्टियाँ कट करनी है। चौड़ाई तो हम तीन इंच ही रखेंगे और उन पट्टियों को भी सिल के कुछ ऐसे ही एक साइड से सिल लेंगे।
और ये देखिए फ्रेंड्स, अब जो हमने ये ब्लू वाली पट्टी जोड़ी थी ना, इन्हें हम एक नीचे की तरफ छोड़ते हुए दूसरी पट्टी को ऊपर करते जाएंगे। ये देखिए, एक नीचे एक ऊपर, एक नीचे एक ऊपर, ऐसे अरेंज कर लेंगे। दूसरी पैंट से हमने पट्टियाँ कट की हैं, उन्हें एक तरफ से हमने चौड़ाई में सिल लिया था, जैसे इसे सिला था उसे बीच में रखते हुए अब जो पट्टियाँ हमने ऊपर की तरफ रखी है उसे हम नीचे की तरफ कर लेंगे। ये देखिए कुछ ऐसे एक एक करके हम सारी पट्टियों को वापस से नीचे की तरफ कर लेंगे। अब जो पहली बार में नीचे पट्टियाँ रह गई थी, अब हम दूसरे बार में उन पट्टियों को, नीचे वाली पट्टियों को ऊपर की तरफ कर लेंगे। देखिए एक नीचे एक ऊपर ऐसे करते हुए जो सारी पट्टियाँ नीचे रह गई थी पहली बार में उन्हें ऊपर कर लेंगे। एक एक करते हुए हमें ये प्रोसेस करना है। और फिर से हम दूसरी वाली पट्टी रख के दूसरे कलर की वो सारी पट्टियाँ जो हमने ऊपर की तरफ की थी उन्हें नीचे की तरफ कर लेंगे। फ्रेंड्स, मतलब हमें ना ये जो वाइट पट्टी है इसे बीच में रखते हुए कुछ ऐसे मतलब पट्टियों को ऊपर नीचे कर लेना है, जिससे कि बहुत ही अच्छे से अरेंज हो जाए। और फिर जो मतलब इससे पहली बार में जो पट्टियाँ नीचे रह गई थी उन्हें फिर से ऊपर कर लेंगे एक एक को छोड़ते हुए। और फिर बीच में ये पट्टियाँ रख के इन्हें फिर से जो पट्टियाँ हमने ऊपर की है उन्हें नीचे कर लेंगे। फ्रेंड्स, बस ध्यान रखना है ना, ये जो वाइट पट्टी है इसमें हमने एक तरफ से सिलाई की है, यानी ये डबल में है कपड़ा, तो इसकी सिलाई वाला हिस्सा ना हम नीचे की तरफ रखें, जिससे कि हमारी doormat में काफ़ी अच्छी फिनिशिंग आएगी। ये देखिए सिलाई वाला हिस्सा मैं ऐसे नीचे की तरफ दबा के रख लेंगे ताकि doormat देखने में काफ़ी खूबसूरत हो और उसमें सिलाई का बिल्कुल भी आपको मतलब पता नहीं चले। ये देखिए, और ये ना मतलब पट्टियाँ बहुत ही अच्छी दिखती हैं एक एक करके चेस बोर्ड की तरह। ये देखिए, ये प्रोसेस हम बार बार दोहराते रहेंगे, बीच में पट्टियाँ डालेंगे, फिर सारी पट्टियों को एक एक करके नीचे करते जाएंगे, फिर एक एक पट्टियों को छोड़कर हम फिर से वापस ऊपर की तरफ करेंगे और बीच में पट्टियाँ डालेंगे और वापस से जो पट्टियाँ हमने ऊपर की तरफ करी है उन्हें नीचे की तरफ कर लेंगे। फ्रेंड्स, आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा। अगर आपको लगे ये आपके दोस्तों के लिए भी यूजफुल है तो उनके साथ भी share कीजिएगा। और हाँ, मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। और आप भी ऐसा वाला doormat बहुत ही इजीली बना सकते हैं। मैं यहाँ सिलाई मशीन से मैंने यहाँ सिलाई की है, आप हाथों से भी सुई धागे की हेल्प से इसे सिल के तैयार कर सकते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ हम सारी पट्टियों को कुछ ऐसी ही अरेंज कर लेंगे। देखिए एक एक करके हम सारी पट्टियों को एक छोड़ते हुए ऊपर करेंगे और फिर बीच में वो पट्टियाँ रख के हम वापस से नीचे की तरफ कर लेंगे। देखिए कुछ ऐसे। और पट्टियाँ अगर आपको लगे कि बीच में कहीं सिकुड़ रही हैं तो आप अच्छे से खींच लीजिए ताकि सारी पट्टियाँ अच्छे से स्ट्रेट हो जाए। और एंड तक हम ऐसे ही प्रोसेस करेंगे। ये देखिए कितनी अच्छी एक ब्लू एक वाइट ऐसी वाली दिख रही है ना।
अब हमें इन्हें चारों ही तरफ से सिलना है। देखिए तो ना उसके लिए जो जो पट्टियाँ हैं ना, एक नीचे एक ऊपर हो चुकी हैं, तो हम इन्हें अच्छे से पहले खींच लेंगे ताकि सारी पट्टियाँ सीधी हो जाए और फिर इन्हें हम इन पे हमें सिलाई करनी है। आप हाथों से या सिलाई मशीन से भी कर सकते हैं। ये देखिए सिलाई मशीन से अगर कर रहे हैं तो हमें इन्हें पहले ऐसे कुछ पिनअप कर लेंगे ताकि सिलना इजी हो। लेकिन अगर आप सुई धागे से हाथ से कर रहे हैं तो आप सिंपली एक एक पट्टियों को खींचते हुए इन्हें सिंपली सुई धागे से सिल सकते हैं। फ्रेंड्स, ये doormat ना बनने के बाद बहुत ही प्यारी लगती है और ये काफ़ी मतलब टिकाऊ भी होती है। पैंट का कपड़ा ऑलरेडी काफ़ी मोटा होता है तो ये लॉन्ग लास्टिंग होती है। हमने इसे अच्छे से सिल के बनाया है तो ये काफ़ी मतलब खूबसूरत भी है और लॉन्ग लास्टिंग भी है। ये देखिए हम एक एक पट्टियों को लेते हुए ऐसे सिंपली सिलाई मशीन से भी हम सिल सकते हैं। देखिए सारी पट्टियों को खींचते हुए मैंने चारों ही तरफ से सिलाई कर ली है। अब इसकी जितनी लंबाई चौड़ाई है ना उसी साइज़ का मैंने एक बेडशीट का टुकड़ा लिया है। आप कोई सा भी एक कपड़ा लेके इसे वापस से इसके साथ अटैच कर दीजिए। और देखिए यहाँ मैंने लगभग चार इंच चौड़ी पट्टी ली है और ना इसे हम पहले सिंपली एक ऐसे सिल लेंगे और फिर ऐसे फोल्ड करके कुछ ऐसे कर देंगे ताकि हमें यहाँ चौड़ी सी पट्टी मिल जाए और चारों ही तरफ से हम इन पट्टियों को जोड़ लेंगे। ये देखिए हमारी doormat तैयार है और ये कितनी खूबसूरत सी दिख रही है ना। नीचे की तरफ से ये बेडशीट का कपड़ा आया है और इसकी लंबाई और चौड़ाई भी काफ़ी अच्छी है और ये काफ़ी चिकना सा एकदम बहुत ही प्यारा दिखता है, है ना फ्रेंड्स। आई होप कि फ्रेंड्स आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी हो। देखिए आप इसे कैसे भी धोएंगे या फिर कैसे भी यूज़ करेंगे तो ये बिल्कुल भी सिकुड़ेगा नहीं। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए और हाँ मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियोस लाती हूँ जो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।